नमस्कार साथियों, मैं कुणाल आप सभी का Sanskriti IAS यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Uttar Pradesh की। भाई समाचारों में आजकल बहुत ज़्यादा चर्चा हो रही है Uttar Pradesh की, क्योंकि एक रिपोर्ट आई है और उस रिपोर्ट में यह बताया गया है कि Uttar Pradesh की GDP बढ़ गई है, जिस कारण अब भारत की कुल GDP में इसका दूसरा स्थान है। नंबर वन कौन? महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के बाद Uttar Pradesh देश का सबसे बड़ा GDP वाला राज्य बन गया है। ज़रूरी है कि इससे संबंधित अनेक पक्षों पर हम लोग चर्चा करें और देखें, जानें, समझें कि ऐसा क्या हुआ Uttar Pradesh के अंदर कि अब यह इस प्रकार से दूसरा GDP के मामले में सबसे बड़ा राज्य हो गया है। क्या संभावनाएं हैं पहला राज्य बनने की? और Uttar Pradesh ने एक गोल सेट किया है कि वर्ष 2027 तक हम वन ट्रिलियन डॉलर economy बन के दिखाएंगे। तो क्या यह संभव है? क्या कितना जल्दी संभव है? हर एक चीज़ हम लोग एनालिसिस करेंगे, ठीक है। तो रिपोर्ट जैसा कि मैंने आपको बताया आई है, महत्वपूर्ण है, अपने आप में खास है इसके बिंदु, लेकिन इसके साथ साथ खास यह प्रश्न भी है जो हो सकता है कि प्री में आप लोगों से पूछ लिया जाए। तो यदि आपको आंसर पता है तो जल्दी से आंसर कमेंट कर दीजिए, वरना अंत तक देखिए क्योंकि पूरी वीडियो आप लोग के लिए बहुत खास है। और यह पूरा का पूरा जितना भी कंटेंट हम लोग आज बात करने वाले हैं आपके मेंस एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि अनेक प्रश्न पूछे जा सकते हैं। वहीं दूसरी बात यह भी है कि जितने लोग जनरली यूपीएससी अटैम्प्ट करते हैं, लगभग उनमें से काफ़ी सारे लोग पीसीएस भी अटेम्प्ट करते हैं। तो ऐसी स्थिति में आप लोगों के लिए खास रहेगा ये दोनों ही परीक्षाओं में, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे और समझते हैं इसके अनेक पहलुओं को। तो देखिए यहाँ पर अब चीज़ें बता दी गई हैं कि दूसरा सबसे बड़ा economy का मामला में यह राज्य बन गया है। पहले में कौन है जी? महाराष्ट्र है, ठीक है। यानी कि आज के समय में भी अगर हम स्थिति समझें तो देश के अंदर सबसे अधिक GDP महाराष्ट्र की है। पर यह बता कौन रहा है हमें? क्योंकि देखिए अभी कुछ समय पहले एक रिपोर्ट आई थी, वह गवर्नमेंट की ऑफिशियल रिपोर्ट थी। तो गवर्नमेंट की आधिकारिक रिपोर्ट के अनुसार Uttar Pradesh देश में तीसरे स्तर का राज्य था GDP के मामले में। लेकिन अब बताया जा रहा है कि चीज़ें बदली हैं और अब अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट Uttar Pradesh में हो रहा है। इसकी GDP भी बढ़ी, जिस वजह से अभी है दूसरे अंक पे आ गया है, यानी कि दूसरा स्थान इसने प्राप्त कर लिया। यह सभी बातें हमें बताई हैं ऑनलाइन ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म के माध्यम से, जिसका नाम है S O I C dot com या फिर कहें कि soic finance। यह एक कंपनी है जो मुख्य रूप से बाजार में निवेश क्रियाओं को और शेयर बाजार की देखरेख करती हैं, चीज़ों को समझती जानती हैं। तो उसने इन्हीं एनालिसिस के आधार पर, यानी कि निवेश क्रियाओं को समझा बाजार में कैसी चल रही है, साथ साथ शेयर बाजार की स्थिति को भी समझा। तो इस सभी चीज़ों का इन्होंने डाटा कलेक्ट किया अपना, और डाटा कलेक्ट मुख्य रूप से हुआ है सेंसेक्स और क्रेडिट लियोनीज सिक्योरिटीज एशिया, ठीक है। तो इसके आधार पर पूरी की पूरी रिपोर्ट इन्होंने तैयार की।
निवेश को समझा, समझा कि किस प्रकार की आर्थिक क्रियाएं हैं Uttar Pradesh में, शेयर बाजार को समझा, सेंसेक्स को समझा, साथ साथ सी एस एल ए को समझा। इन सब चीज़ों को समझते जानते हुए पूरे भारत की इन्होंने स्थिति तैयार की। पूरे भारत के बारे में जाना समझा कि किस किस राज्य की कितनी कितनी भूमिका है भारत में और कौन कौन सा राज्य आज के समय में अधिक मदद दे रहा है भारत को ग्लोबल पावर बनने में, कौन कम दे रहा है। हर एक का डाटा इन्होंने फिर प्रेजेंट किया। तो इसी में ही सारी बातें सामने आई। ठीक है, अब सरकारी आंकड़ों ने बताया कि तीसरा स्थान है। हो सकता है कि अब की बार जो नए सरकारी आंकड़े आए वह चीज़ों को संशोधित कर लें, क्योंकि इसी प्रकार से चीज़ों को जाना समझा जाता है। अलग अलग स्तर पर जीडीपी नोटिस की जाती है, तब उसके बाद फाइनल रिपोर्ट आती है कि अब आपका क्या स्थान है। ठीक है, लेकिन रिपोर्ट अपने आप में बहुत सारे तमाम खास पहलुओं को समाये हुए हैं जिन पर चर्चा बेहद ज़रूरी है। जैसे कि आज के समय में भारत के अंदर सबसे बड़ा जीडीपी वाला राज्य महाराष्ट्र है। कुल भूमिका कितनी है इसकी भारत की जीडीपी के अंदर? पंद्रह दशमलव सात प्रतिशत, यानी कि एक अच्छा खासा अमाउंट इसका है जो यह फिलहाल भारत को मदद दे रहा है। इसके बाद दूसरे स्थान पर अब Uttar Pradesh आ ही गया है, तो नौ दशमलव दो प्रतिशत भूमिका Uttar Pradesh की है और बहुत अधिक अंतर नहीं है। अगर हम Uttar Pradesh और तमिलनाडु की जीडीपी को देखते हैं तो पता लगता है कि मात्र पॉइंट वन प्रतिशत का अंतर है, इससे अधिक का अंतर नहीं है। और इसी वजह से बहुत थोड़ा सा वेरिएशन देते हुए ही Uttar Pradesh तमिलनाडु से आगे निकल गया है, तमिलनाडु को ओवरटेक किया है इसने। ठीक है, जनरली हम बता रहे थे कि सरकारी आंकड़े कह रहे हैं कि तीसरे स्थान पर है, तो तीसरे स्थान पर इसी वजह से था क्योंकि दोनों में बहुत माइनर ही अंतर था। थर्ड नंबर पर तमिलनाडु है नौ दशमलव एक प्रतिशत की भूमिका के साथ। इसके बाद गुजरात, फिर पश्चिम बंगाल, फिर कर्नाटक, फिर राजस्थान, फिर आंध्र प्रदेश और फिर मध्य प्रदेश। ठीक है, सारी बातें, यह सारी बातें हमें यह भी दिखा रही हैं कि देश के टॉप फाइव स्टेट्स कौन से हैं और देश के अंदर टॉप टेन में किस किस का नाम आ रहा है। यह सब चीज़ भी हमें इसी रिपोर्ट के अंदर क्लियर हो रही है, जो आपके आने वाले समय में एग्जाम में बहुत खास होगी। और जी एस थ्री में जब आप इकोनॉमी की बात करेंगे, जीडीपी की बात करेंगे, economic growth की बात करेंगे, तब आपको समझ में आएगा कि इन चीज़ों का कितना अधिक महत्व है। ठीक है, अगर हम भारत के सभी राज्यों की स्थिति समझें तो हम सिर्फ इस मानचित्र के आधार पर ही सब कुछ देख जान समझ सकते हैं। आप लोग के सामने है सारी बातें। ठीक है, तो किस किस की कितने कितनी भूमिका साफ साफ यहाँ पर भी जाहिर की गई है। लेकिन कुछ राज्य ऐसे हैं जिनकी भूमिका आज भी बहुत ही ज़्यादा कम है, जैसे कि हिमाचल प्रदेश कितना है 0.9 परसेंट, जम्मू कश्मीर 0.9 परसेंट, इसके साथ साथ सिक्किम का 0.1 परसेंट। अगर हम देखते हैं नॉर्थ ईस्ट वाले तो लगभग यह 0.1, 0.2, 0.3 तक चल रहे हैं। बीच में बस असम ऐसा है जिसकी भूमिका 1.7 प्रतिशत है। ठीक है, तो इस प्रकार की स्थिति पूरे भारत में चल रही है, जो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं। चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए और बाकी आपको फाइल जो है यह टेलीग्राम पर भी मिल जाएगी। ठीक, लेकिन अब भारत में अनेक राज्य, इतने सारे राज्यों वाला देश कितने हैं? 28 स्टेट्स और 8 यूटीज।
उस सब के बावजूद Uttar Pradesh की ग्रोथ के ऊपर सबकी नज़र बनी हुई है, सब लोग खास तौर पर Uttar Pradesh को देख रहे हैं। तो इसके पीछे क्या रीजन है या वह क्या प्रमुख कारक है जिसकी वजह से Uttar Pradesh यहाँ पहुंचा है या दूसरे स्थान पर आ गया है। पर एक बात ध्यान रखिएगा, कभी भी कोई भी चीज होती है तो अचानक से नहीं होती। ऐसा नहीं कि मतलब कि रातों रात में इतनी ज्यादा ग्रोथ हो गई कि अचानक से Uttar Pradesh दूसरे स्थान पर आ गया, नहीं, प्रोसेस धीरे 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 चला। और वैसे भी तमिलनाडु में और Uttar Pradesh की जो GDP थी काफ़ी कुछ खास अंतर था नहीं, तो जिसकी वजह से क्या हुआ कि बीते दिनों कुछ खास काम Uttar Pradesh में ऐसे हुए जिसने मदद की यहाँ पर Uttar Pradesh को ग्रोथ करने में और सेकंड रैंक हासिल करने में। क्या क्या खास बातें थी, जरा पिछले दिनों की स्थिति समझते हैं। जैसे कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के मामले में Uttar Pradesh ने एक अच्छा खासा प्रदर्शन किया। हम देखते हैं कि ईज ऑफ डूइंग जो बिजनेस की रैंकिंग आती है वहां पर Uttar Pradesh फोर्थ प्लेस पे था, लेकिन उसने इतनी ज़्यादा ग्रोथ की, अपने यहाँ पर इंडस्ट्रीज लगाई, एमएसएमईज लगाई, ग्रोथ के अवसर दिए, लोगों को कहा कि आओ काम करो और Uttar Pradesh की economy बढ़ाओ। जिससे क्या हुआ, जब ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की रैंकिंग आई, Uttar Pradesh पहुंच गया दूसरे स्थान पर। कहां से जंप किया आपने? फोर्थ प्लेस से आप सीधा दूसरे स्थान पर आ गए हैं, जो कि अपने आप में एक बड़ी अचीवमेंट है आप लोग के लिए। ठीक है, केवल इतना ही नहीं, इसके साथ साथ हम यह भी महसूस करते हैं कि Uttar Pradesh के अंदर जब हमने, हमारी भारत सरकार ने वहां पर GIS ग्लोबल इन्वेस्टर समिट आयोजित की, बहुत सारे इन्वेस्टर्स वहां पहुंचे। लखनऊ में आयोजित हुई थी यह, बहुत सारे लोग आए और केवल आए नहीं, उन्होंने इच्छा जाहिर की कि हाँ हम चाहते हैं कि Uttar Pradesh में हम इन्वेस्ट करें और हमें प्रॉफिट भी मिले। इन्वेस्टमेंट का मुख्य उद्देश्य प्रॉफिट ही होता है, सरकार करती है कल्याण के उद्देश्य से, लेकिन निजी कंपनियां चाहती हैं कि लाभ मिले, अधिक से अधिक मिले। तो लोगों ने Uttar Pradesh की कानून व्यवस्था को समझा, कनेक्टिविटी को समझा, बुनियादी ढांचे को समझा, इसके क्षेत्रफल को समझा और क्षेत्रफल में छुपे हुए बाजार को समझा, औद्योगिक संभावनाओं को समझा और उसी के आधार पर इन्वेस्टर समिट में Uttar Pradesh को 40 लाख करोड़ रुपए का इन्वेस्ट तक प्राप्त हुआ है। जिस जिस प्रकार से यह 40 लाख करोड़ रुपए Uttar Pradesh में इन्वेस्ट होंगे ना, सिर्फ इन्वेस्टर्स को फायदा नहीं होगा, Uttar Pradesh की economy के साथ में बहुत ही बड़ा बदलाव करेगा यह 40 लाख करोड़ रुपया। इसके साथ साथ पूरी संभावनाएं हैं कि 1 करोड़ से अधिक लोगों को यहां पर रोजगार मिलेगा। यह भी बड़ी अचीवमेंट है, क्योंकि इससे केवल केवल सरकार को या बिजनेसमैन को नहीं बल्कि Uttar Pradesh में उन लोगों को भी लाभ हो रहा है जो रोजगार की खोज करेंगे, जो किसी एक खास स्किल में पारंगत हैं या जो छोटे स्तर पर किसी भी रूप में भूमिका निभा सकते हैं, सबके लिए विशेष लाभ की स्थिति। इसके साथ ही अगर हम लोग Uttar Pradesh के अंदर बैंकों की स्थिति समझें तो हमें पता लगता है कि बैंकों में ऋण जमा अनुपात एक समय पर 42 से 43% हुआ करता था, लेकिन आज के समय में बढ़ गया है। अब आज के समय में Uttar Pradesh के बैंकों की स्थिति हम समझते हैं तो पता लगता है कि ऋण जमा अनुपात 56% है, जो कि अपने आप में बहुत ही अच्छा है, खास है। पर सरकार संतुष्ट नहीं है, सरकार फिर भी चाहती है कि इसको बढ़ाओ और 60% तक लेकर के जाओ। जब 60 पहुंचेगा तो कहेंगे 65 तक लेकर के जाओ, पर बढ़ाओ जितना बढ़ा सकते हो, 70 तक भी लेकर के जाओ, ले जा सकते हो। तो यह सरकार की संकल्पना है।
इसके साथ साथ ही हम स्थिति को समझते हैं तो हमें यह भी पता लगता है कि लगातार बहुत तेजी से इन्वेस्टमेंट हो रहा है उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश के अनेक क्षेत्र ऐसे हैं जो विभिन्न विभिन्न प्रकार से भूमिका निभा रहे हैं। चाहे हम उत्तर प्रदेश की कृषि की बात करें, एग्रीकल्चर बहुत खास है उत्तर प्रदेश का। अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश से एक्सपोर्ट की, यह भी बहुत खास है। उत्तर प्रदेश में काम करने वाले लोग ऐसे हैं कि बहुत सारे लोग राज्य में काम करते हैं, लेकिन लोग बाहर निकलकर अनेक राज्यों में भी भूमिका निभा रहे हैं। वहीं आपके पास में पूरे देश का सबसे बड़ा रेल इंफ्रास्ट्रक्चर है। जितनी लंबी रेल लाइन उत्तर प्रदेश में बिछी हुई है ना, भारत के किसी राज्य के पास नहीं है। आपके पास लंबी लंबी सड़कें हैं, हाईवेज हैं, यही सब चीज़ें तो आपको बना रही हैं अच्छा आज के मामले में, और आपकी ग्रोथ सुनिश्चित कर रही हैं। कैसे? बजट की स्थिति समझते हैं पहले। जब वर्ष 2022-23 का बजट आया था तो उसमें पता लगा था कि उत्तर प्रदेश की ग्लोबल स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट जो है, यानी कि जीएसडीपी जो है, वह 20.48 लाख करोड़ है। अगला बजट आया 2023-24 का, अनुमान रखा गया कि उत्तर प्रदेश की इकोनॉमी बढ़ेगी और 20 लाख करोड़ से 24 लाख करोड़ रुपए जाएगी। लेकिन यह बजट में होता है, जब वर्ष का अंत होता है तो आर्थिक समीक्षा आती है, वहां पता लगता है कि क्या सोचा क्या हुआ। अभी आने वाला है बजट, कुछ दिन में आर्थिक समीक्षा आएगी, तब चीजें और क्लियर हो जाएंगी। लेकिन इस दौरान जब यह बजट पेश किए गए तो हमने उत्तर प्रदेश में दो बड़े परिवर्तन देखे, दो खास परिवर्तन। क्या क्या हुआ? पहली बात तो उत्तर प्रदेश की सरकार ने घोषणा की कि जिस प्रकार से उत्तर प्रदेश विकास कर रहा है, यह समझ लीजिएगा कि वर्ष 2027 तक हम एक ट्रिलियन डॉलर अर्थव्यवस्था का लक्ष्य प्राप्त कर लेंगे। यह हमारी गारंटी है। यह वादा उत्तर प्रदेश सरकार ने किया, लेकिन इस वादे के अलावा उत्तर प्रदेश सरकार ने एक खास घोषणा भी की। वह घोषणा यह है कि उत्तर प्रदेश अब पहले की तरह बीमारू स्टेट नहीं रहा, अब लोग आर्थिक विकास में भूमिका निभा रहे हैं। उत्तर प्रदेश का तीव्र विकास हो रहा है। उत्तर प्रदेश में दिन रात सड़कें बिछाई जा रही हैं, घर घर पानी पहुंचाया जा रहा है, रेल लाइन बिछाई जा रही है। इसका अर्थ है कि अब उत्तर प्रदेश बीमारू राज्य नहीं है, बल्कि आर्थिक प्रगति करने वाला राज्य है। यह चीजें भी सरकार ने स्पष्ट की। इसके साथ साथ ही उत्तर प्रदेश के आंकड़े हमें बताते हैं कि संगठित अपराधों का कम होना और औद्योगिक क्षेत्र में तेजी से विकास होना इस पूरे घटनाक्रम के लिए उत्तरदायी है। जैसा कि आपने अर्थव्यवस्था की घोषणा की कि भाई 2027 तक हम वन ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनाएंगे, इन्होंने बजट में भी लगातार दिखाया कि कैसे कैसे जीडीपी बढ़ रही है। इसके साथ साथ हमें खास स्थिति यह भी देखते हैं कि आज के समय में उत्तर प्रदेश लगभग 2 लाख करोड़ रुपए का निर्यात कर रहा है। यह भी एक बड़ी बात है राज्य के लिए। वहीं अब उत्तर प्रदेश की स्थिति राजस्व अधिशेष राज्य की बन गई है। पहले ऐसा नहीं हुआ करता था, रिवेन्यू अच्छा नहीं आता था, चीजें काफी ढीली थी। जब रिवेन्यू नहीं आता तो आप इन्वेस्ट नहीं करते, इन्वेस्ट नहीं करते तो लोगों को रोजगार नहीं मिलता, रोजगार नहीं मिलता तो आर्थिक प्रगति नहीं होती। लेकिन आप आज के समय में अच्छा खासा रिवेन्यू कलेक्ट कर रहे हैं, जिसको आप अलग-अलग जगह पर लगा रहे हैं, तभी जाकर के राज्य इस स्थिति में पहुंच रहा है।
अगर हम उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या की बात करें तो आज के समय में लगभग छप्पन प्रतिशत जनसंख्या उत्तर प्रदेश की कार्यरत है। आप किसी ना किसी प्रकार से किसी ना किसी उद्योग में या किसी ना किसी क्षेत्र में भूमिका निभा रहे हैं, काम कर रहे हैं, जिससे आपका परिवार चल रहा है, साथ साथ पूरी इकोनॉमी चल रही है, नए नए प्रोजेक्ट पूरे हो रहे हैं। वहीं इसके साथ ही एक बात यह भी है कि आज के समय में उत्तर प्रदेश के अंदर लगभग छियानवे लाख एमएसएमई इकाइयां कार्य कर रही हैं और जिस प्रकार से इन्वेस्टमेंट हो रहा है, पूरी संभावना है कि जल्द ही यह छियानवे लाख एमएसएमई इकाइयां बढ़ करके एक करोड़ भी हो जाएंगी। तो इसी की वजह से विकास तेजी से चल रहा है, चीजें सुनिश्चित हो रही है। वहीं हम यह भी देख रहे हैं कि आज के समय में उत्तर प्रदेश के पास अपने आठ हवाई अड्डे हैं। आठ हवाई अड्डों में से पांच घरेलू और तीन अंतर्राष्ट्रीय। आज के समय में सबसे अधिक चर्चाओं में कौन सा है? नोएडा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, क्योंकि यह अपने आप में खास है। बीते दिन उसको डी एक्स एन टैग भी दिया गया था, जिसके बाद यह चर्चाओं में भी आया था। और यह जो हवाई अड्डा है यह उत्तर प्रदेश के एक नए शहर जिसको नाम दिया गया है येडा, यानी कि यमुना एक्सप्रेसवे औद्योगिक विकास प्राधिकरण। यह मुख्य रूप से एक इंडस्ट्रियल सिटी है उत्तर प्रदेश की, जिसको इन्होंने यमुना सिटी नाम दिया है। यह जो यमुना सिटी है लगभग उत्तर प्रदेश के नोएडा की तरह है। जैसे उत्तर प्रदेश को कहा जाता है ना कि new Okhla industrial development area, ठीक उसी प्रकार से आपके लिए अब उत्तर प्रदेश में येडा भी खास होने वाला है, यमुना एक्सप्रेसवे औद्योगिक विकास प्राधिकरण। यहाँ पर अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट होने वाला है। यह भी आने वाले समय में उत्तर प्रदेश के विकास में तीव्र प्रौद्योगिक उन्नति सुनिश्चित करेगा, तीव्र आर्थिक प्रगति सुनिश्चित करेगा। यह भी यहाँ से स्थिति देखने को मिल रही है। इसके साथ ही उत्तर प्रदेश में एक्सप्रेसवे की संख्या जो है वह लगातार बढ़ रही है। अगर हम स्थिति देखें तो हमें पता लगता है कि यमुना और आगरा एक्सप्रेसवे आज के समय में तेजी से संचालित हैं और एक बड़ी जनसंख्या इसका इस्तेमाल कर रही है जो लखनऊ को दिल्ली से जोड़ता है। वहीं पूर्वांचल और बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे भी खास भूमिका निभा रहे हैं। और आज के समय में उत्तर प्रदेश में गंगा एक्सप्रेसवे बन रहा है, जो आने वाले समय में उत्तर प्रदेश के मुख्य निर्यात केंद्रों को जोड़ेगा। और जब उत्तर प्रदेश के मुख्य निर्यात केंद्र एक ही हाईवे पे हो जाएंगे, एक ही एक्सप्रेसवे पे हो जाएंगे, तो इसका अर्थ यह है कि बाकी अदर एक्सप्रेसवेज जो हैं वहां से रश कम होगा और जितने भी लोगों को इंपोर्ट एक्सपोर्ट करना है वह एक ही एक्सप्रेसवे का यूज करते हुए इजीली सभी चीजों को हैंडल भी कर पाएंगे। इसके अलावा हमें यह पता लगता है कि उत्तर प्रदेश में तेजी से सड़क भी बिछाई जा रही है। चार लाख किलोमीटर का सबसे बड़ा सड़क नेटवर्क जो है वह उत्तर प्रदेश में ही है आज के समय में, और ग्यारह हजार किलोमीटर से अधिक राजमार्ग नेटवर्क उत्तर प्रदेश में तैयार हो गया है। रेलवे बता रहा हूं कि देश में सबसे बड़ा नेटवर्क है, लगभग नौ हजार किलोमीटर सिर्फ उत्तर प्रदेश में ही है, जो सौ प्रतिशत विद्युतीकृत है, यानी कि हंड्रेड परसेंट इलेक्ट्रिसिटी का प्रयोग करती है उत्तर प्रदेश के अंदर चलने वाली रेलवे।
इसके अलावा आप मेट्रो के मामले में भी काफ़ी तेज़ी से प्रगति कर रहे हैं। लखनऊ और नोएडा दोनों ही जगह पे मेट्रो संचालित है। वहीं अलग अलग और क्षेत्रों जैसे कि कानपुर, आगरा, मेरठ, गोरखपुर, बरेली, प्रयागराज, वाराणसी, इन सभी महत्वपूर्ण शहरों में भी जल्द पूरी तैयारियां हैं, प्रोजेक्ट चल रहे हैं, कार्यरत है, मामला निर्माणाधीन है, जल्द पूरा हो जाएगा। और उत्तर प्रदेश के पास देश की पहली रैपिड रेल भी है। हम सभी क्या कहते हैं इसको, देश की सेमी हाई स्पीड रेल। थोड़े दिन पहले मैंने यही सेशन में पढ़ाया था कि दिल्ली से मेरठ चलाई गई है यह रेल, जिसको नमो भारत रेल के रूप में जाना जा रहा है। इसको जनरली कहा जाता है कि रैपिड रेल। ठीक है, तो यह पहला नेटवर्क जो था यह कहाँ बना है, दिल्ली और मेरठ के बीच में तैयार किया गया है। यह इस मामले में भी खास है। तो जितनी बातें मैंने आप लोग को बताई ना, अगर इतनी जाकर के अपने मेंस एग्जाम में लिख दोगे ना, एग्जामिनर ना चाहते हुए भी ढेर सारे अंक देगा। बाकी उत्तर प्रदेश की इस प्रगति में आप लोग का क्या कहना है, अपने व्यूज कमेंट में जरूर बताने हैं। साथ साथ आपकी भूमिका रही या नहीं यह भी बताना है। ठीक है, क्योंकि बहुत सारे लोग जितने वीडियोस देखते हैं ना, कोई कृषि सेक्टर से जुड़ा हुआ है, कोई किसी और सेक्टर से जुड़ा हुआ है, जनरली हम ये सभी देखते हैं। हालांकि आपको अधिकारी भी बनना है, हो सकता है कि आप पीसीएस अधिकारी बनेंगे तो उत्तर प्रदेश के अंदर जाकर के महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे, या हो सकता है कि यूपीएससी के थ्रू आप लोग उत्तर प्रदेश कैडर ही ले लें। ठीक है, तो सारी बातें बेहद खास है जो उत्तर प्रदेश को तो सेकंड रैंक दिला चुके हैं। क्या पता आपसे भी प्रश्न पूछ लिया जाए और आपको भी अच्छी रैंक मिल जाए। ठीक है, लेकिन एक प्रश्न जो आप लोग को शुरू में दिखाया था, अब जल्दी से इसका आंसर कमेंट कर दीजिए। बेहद आसान सा प्रश्न है ये आप लोग के लिए। ठीक है, तो वीडियो पसंद आई है तो बाकी साथियों तक ज़रूर शेयर करना है, लाइक के बिना भी नहीं जाना है। ठीक है, हालांकि आपको आंसर भी चाहिए तो देखिए आंसर आप लोग की स्क्रीन पर है। उम्मीद करता हूँ आपने प्रश्न को समझा होगा और आंसर भी ठीक दिया होगा। ठीक है, तो अगले वीडियो में फिर मिलते हैं कुछ नई बातों के साथ। तब तक के लिए विदा दीजिए। Thank you so much.